दोस्तों, आपने महसूस किया होगा कि जब भी कभी लंबे समय बैठकर अचानक से उठते हैं या फिर लंबे समय तक पैर मोड़कर आलती पालथी मारकर बैठते हैं तो पैरों में झुंझुनाहट या फिर सुन्नपन का एहसास होता है। कई बार हम अपने हाथों के ऊपर सर रखकर सो जाते हैं तो हाथ भी कई बार सुन्न हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऐसी स्थिति में नसें दब जाती है, जिससे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं होता, जिससे हाथ पैर सुन्न पड़ जाते हैं। वैसे तो ये कुछ समय के बाद अपने आप ठीक हो जाता है, लेकिन अगर ऐसा बार बार आपके साथ होता हो तो आप इसे बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, क्योंकि आगे चलकर बहुत बड़ी परेशानी खड़ी कर सकती है। आप इसे हल्के में बिल्कुल भी ना लें। ऐसा तब होता है दोस्तों जब कभी नसों में चोट लग गई हो, है ना। कई लोग ज़्यादा शराब पीने के आदी होते हैं, उनके साथ ही दिक्कतें ज़्यादा होती हैं। इसके अलावा जिन्हें डायबिटीज़ है उनको भी हाथ पैर सो जाने, सुन्नपन की समस्या का सामना करना पड़ता है। इसका सबसे मुख्य वजह है शरीर में एक विटामिन की कमी। जी हाँ, इसका नाम है विटामिन बी ट्वेल्व। ये विटामिन बी ट्वेल्व एक ऐसा विटामिन है जो कि हमारे नसों को मजबूती देता है। विटामिन बी ट्वेल्व हमारे शरीर की तमाम सेल्स, चाहे वो स्किन में हो, मुंह या फिर आंत में हो, इसके सेहत के लिए जरूरी विटामिन है। विटामिन बी ट्वेल्व भी शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं यानी कि रेड ब्लड सेल्स का निर्माण करता है। साथ ही शरीर के विभिन्न हिस्सों में प्रोटीन पहुंचाने का काम करता है। यह मस्तिष्क और नर्वस सिस्टम के सही से काम करने में मदद करता है। अगर हमारे शरीर में रेड ब्लड सेल्स नहीं बनेंगे तो ऑक्सीजन शरीर के पूरे भाग तक नहीं पहुंच पाती। पूरे शरीर में नसों का एक जाल बिछा हुआ है। हमारी नसों के ऊपर एक कवर चढ़ी हुई होती है जिसे माइलिन कहते हैं। अगर हमारे शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी आ जाए तो ये कवर वीक पड़ जाती है, जिस वजह से नसें दब जाती है और ब्लड सर्कुलेशन व ऑक्सीजन का प्रवाह सही से नहीं हो पाता, जिस कारण से हाथ पैर सो जाते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व दोस्तों एक वाटर सॉल्युबल विटामिन है। जैसे कि आज हमने विटामिन बी ट्वेल्व खाया है ना, जितना हमारे शरीर को यह विटामिन चाहिए उतना शरीर यूज कर लेता है, बाकी बचा हुआ बी ट्वेल्व पानी में घुलकर यूरिन के थ्रू बाहर हो जाता है। तो हमें रोजाना विटामिन बी ट्वेल्व लेना चाहिए, नहीं तो नसों की कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाएगी। वैसे जिनको वेरिकोज वेंस की समस्या रहती है, नसों में दर्द रहता है या फिर साइटिका की नस दब जाती है, तो उनको भी बी ट्वेल्व का खास ध्यान रखना चाहिए। आप डॉक्टर से बात कर बी ट्वेल्व की सप्लीमेंट ले सकते हैं या फिर डाइट के थ्रू आप बी ट्वेल्व की कमी को पूरा कर सकते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि आखिर शरीर में बी ट्वेल्व की कमी होती क्यों है। अगर आप बी ट्वेल्व वाली डाइट ले रहे हैं और अगर आपकी आंतें कमजोर हैं और उनका अवशोषण हमारा शरीर नहीं कर रहा हो तो वो सीधा का सीधा यूरिन या फिर मल के रास्ते बाहर हो जाता है। इसके लिए अपनी आंतों को हेल्दी रखना होगा। तो आंतों को हेल्दी रखने के लिए आपको क्या करना है, दो चम्मच सुबह और दो चम्मच शाम को एप्पल साइडर विनेगर का सेवन करना चाहिए। एप्पल साइडर विनेगर के अंदर मैलिक एसिड होता है जो कि आंतों को मजबूती देता है और उसकी कार्य क्षमता को बढ़ाता है। तो उनको ही एप्पल साइडर विनेगर लेना है जो लोग बी ट्वेल्व वाली डाइट प्रॉपर ले रहे हैं और फिर भी उनको हाथ पैर में झुनझुने की समस्या है, हाथ पैर में नमनेस की समस्या है या फिर नसें कमजोर हो गई है, तो उनको एप्पल साइडर विनेगर लगातार 20 दिनों तक लेना है। चलिए अब जानते हैं कि बी ट्वेल्व की कमी को कैसे हमें पूरा करना होगा। दोस्तों, बी ट्वेल्व केवल मांस, मछली, दूध और पनीर में ही होता है। ये ना तो हरी सब्जियों में होता है ना ही फलों में, जैसा कि हमें गलतफहमी रहती है। तो वे वेजिटेरियन लोग जो दूध, दही या पनीर भी नहीं लेते हैं या फिर नहीं ले पाते या बस कभी-कभी ही लेते हैं, तो उनमें विटामिन बी ट्वेल्व की कमी पैदा हो जाना एक आम हेल्थ प्रॉब्लम है। हमारे देश में एक बड़ी आबादी वेजिटेरियन यानी कि शाकाहारी है और अगर दूध, दही या फिर डेयरी प्रोडक्ट नहीं लेते हैं तो उनके लिए विटामिन बी ट्वेल्व की कमी का खतरा हमेशा रहता है। एक बात का ध्यान रखें, जैसे मैंने पहले भी बताया कि बी ट्वेल्व जो होता है वो वाटर सॉल्यूबल होता है, इसलिए आपको रोजाना का रोजाना लेना पड़ेगा। इसके अलावा भी आप शरीर में पानी की कमी बिल्कुल ना होने दें। अभी गर्मी का मौसम है तो पानी पर्याप्त पिएं, जब भी प्यास लगे पानी पिएं। पानी पीते रहने से शरीर के टॉक्सिन्स जो है वो बाहर हो जाते हैं। शरीर में कभी भी कैल्शियम की कमी ना होने दें। कैल्शियम की कमी से भी नसें कमजोर पड़ जाती हैं और हाथ पैर सुन्न पड़ने लगते हैं। शरीर की मालिश भी बहुत ही जरूरी है। पंद्रह दिन में एक बार कम से कम पूरे शरीर की मालिश कीजिए या फिर रोजाना रात को सोने से पहले तलुओं की, पैरों के तलुओं की मालिश करके सोइए। इससे नींद भी बहुत अच्छी आएगी और ब्लड सर्कुलेशन पैरों में अच्छे से हो पाएगा। इसके साथ ही दोस्तों, दिन में दो अंजीर जरूर खाएं। लंच के बाद आप दो अंजीर खाने की आदत डाल लें। अंजीर में काफ़ी मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। अंजीर खाने से नसों को मजबूती मिलती है। इस गर्मी के मौसम में भी आप दो सूखा अंजीर खाना खाने के बाद खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, इससे ज़्यादा क्वांटिटी आपको इस गर्मी के मौसम में नहीं लेना है। इसके अलावा आप तिल खा सकते हैं। आप रात को दो चम्मच तिल भिगोकर सुबह खा लीजिए। आप भीगे हुए तिल को थोड़े से शहद के साथ खा सकते हैं या फिर तिल को आप दही में डालकर खा सकते हैं। तिल में भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है जो हाथ पैरों को नम नहीं होने देता। सिर्फ 9 ग्राम तिल के अंदर 118 एम जी कैल्शियम होता है। तिल खाने के और भी बहुत से फायदे हैं, जैसे कि डायबिटीज कंट्रोल होता है, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द खत्म होता है, है ना। इसके अलावा थायराइड के मरीज भी तिल का सेवन जरूर करें, उनके लिए भी ये बहुत बेनिफिशियल होता है। तो तिल का सेवन आप इस गर्मी के मौसम में भिगोकर ही करें। भिगो देने से इसके अंदर जो पित्त होता है, गर्मी जो होती है, वो निकल जाता है। तो आप भिगोकर तिल का सेवन इस गर्मी के मौसम में बेफिक्र होकर कर सकते हैं। इसके अलावा खसखस खा सकते हैं। खसखस के अंदर अच्छी मात्रा में कैल्शियम होता है। 9 ग्राम खसखस में 126 मिलीग्राम कैल्शियम होता है। ये हमारे हाथों पैरों को नम नहीं होने देता। खसखस का सेवन करने से दोस्तों अंदरूनी ताकत भी बढ़ती है।
बैड कोलेस्ट्रॉल शरीर से बाहर होता है, थायराइड कंट्रोल रहता है। इसके अलावा शुगर की प्रॉब्लम भी नहीं होने देता। खसखस का सेवन भी आप इस गर्मी में कर सकते हैं। खसखस की तासीर ठंडी होती है तो आप इसे दो से तीन घंटे भिगोकर सेवन कर सकते हैं या फिर एक चम्मच खसखस को दूध में डालकर इसे बॉयल करके भी दूध को पी सकते हैं। अपनी डाइट में हरी सब्जियों को अधिक शामिल करें, जैसे ब्रोकली, गोभी और भिंडी आदि। दरअसल सब्जियां कैल्शियम का पावर हाउस होती है। इसमें विटामिन के का स्तर बहुत अच्छा होता है। हड्डियों और नसों की मजबूती के लिए विटामिन के बहुत ही आवश्यक है। इसके अलावा भी एक फूड और है जिसका सेवन आप इस गर्मी के मौसम में कर सकते हैं। इससे नसों को मजबूती मिलेगी और सुन्नपन की समस्या से भी आपको छुटकारा मिलेगा। इसके अलावा शरीर में मोटापा बढ़ा हुआ, फैट बढ़ा हुआ है, हाई कोलेस्ट्रॉल की समस्या है या फिर ब्लॉकेज की समस्या है तो उसमें भी ये फायदा करता है। ये दोस्तों है चिया सीड्स। चिया सीड्स का इस्तेमाल आपको इस गर्मी का मौसम में जरूर करना चाहिए और हर किसी को करना चाहिए। दो चम्मच चिया सीड्स को एक गिलास पानी में पंद्रह से बीस मिनट के लिए भिगो कर रख दें और इसका शरबत बनाकर पी लें। आप मिठास के लिए इसमें मिश्री ऐड कर सकते हैं या फिर आप ऐसे ही इसे पी सकते हैं। ये बहुत ही बेनिफिशियल होगा दोस्तों आपके लिए। तो दोस्तों आपके हाथ पैर में सुन्नपन की समस्या हो, नमनेस की प्रॉब्लम हो तो आप डाइट का खास ख्याल रखें, खासकर विटामिन बी ट्वेल्व का और कैल्शियम का। तो विटामिन बी ट्वेल्व और कैल्शियम की कमी को कैसे पूरा करना है आपको पूरी डाइट मैंने बता दी है, आप इसे जरूर फॉलो कीजिए। लगातार कम से कम पंद्रह दिनों तक फॉलो कीजिएगा। सारे रेमेडी आपको फॉलो करने की जरूरत नहीं है। आप बी ट्वेल्व की कमी के लिए आप डेयरी प्रोडक्ट लीजिए और कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए आप तिल का सेवन जरूर करें। अगर आप अंजीर खा सकते हो तो दोपहर के खाना खाने के बाद दो अंजीर जरूर खाएं और हरी सब्जियों को शामिल करें। बस इतना सा काम करना है, हाथ पैर के सुन्नपन और नसों की कमजोरी की समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा। आशा करता हूँ आपको वीडियो ये जानकारी अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। वीडियो को शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़रूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.